हेलो थ्री एन फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग। I hope कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाफट से अपने एपिसोड को एक्सप्लेन करेंगे और देखेंगे कि इस एपिसोड में क्या होने वाला है। I hope कि वीडियो अच्छा हो और आप लोगों को पसंद भी आए, और मुझे उम्मीद है कि पिछला वीडियो भी आप लोगों को पसंद आया होगा। तो अगर पिछला वीडियो पसंद आया था तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो, comment भी कर दो, कान में ईयरफोन घुसेड़ लो। और अब मैं बता रहा हूँ पिछला एपिसोड तो उसे कान खोल कर सुनो, नहीं ईयरफोन घुसी हुई है मतलब कान बंद है, तो ईयरफोन के साथ सुनो। पिछले एपिसोड में हमने देखा था जो यान ने अपनी पावर को बढ़ाने के लिए तीनों ही चीज़ों को रिफाइन करना स्टार्ट कर दिया था, घोस्ट सोल, स्काई फायर और स्पिरिट सील, जिसे यान ने बहुत हद तक रिफाइन कर लिया था और अपने फ्लेम मंत्रा को एक्टिवेट कर लिया था। साथ ही साथ ही जुआन की जो पावर थी वो फोर स्टार के इंटरमीडिएट लेवल तक बढ़ गई होती है। I mean intermediate level से ब्रेक थ्रू करके लेट स्टेज पर पहुंच गई होती है। और जो यान का जो फ्लेम मंत्रा होता वो सेकंड लेवल पर अपग्रेड हो गया था। बहुत अच्छी बात थी, यहाँ तक सब ठीक था। लेकिन जो झान लाओ से आकर मिलता है, झान लाओ को सब कहानियाँ बताता है, तो किंग लेन उसकी तो हार्ट बीट फास्ट हो जाती है कि वास्तव में इतनी ज़्यादा डेंजरस सिचुएशन को झेल कर ये बंदा आया था, क्या ये मरना चाहता था? ऑब्वियसली यार वो यंग थी, जवानी में कौन ही विधवा होना चाहता था, इसलिए वो यान के लिए टेंशन में थी। हालांकि यहाँ के मामलों को निपटाने के बाद जो यान कहता है अब मैं किंग लिन को बाहर की दुनिया दिखाऊंगा, जिसमें ओल्ड जान कहते हैं भाई ये तुम्हारी मर्जी है, तुम उसे बाहर की दुनिया दिखाओ, अंदर की दुनिया दिखाओ या कोई रंगीन दुनिया दिखाओ, मुझे क्या लेना देना है, लेकिन बाहर का माहौल तुम संभाल लोगे, मुझे तुम पर भरोसा है। बाहर का माहौल सुनकर जॉन अचानक ही रुक जाता है और फिर किंगलिन की तरफ देखता है, क्योंकि भाई को पता था कि बाहर दो लड़कियां बैठी हुई है वो ऐसी तैसी कर देंगे, इसलिए वो बताता है कि दो किंगलिन मेरी जो है यहाँ पे दुई कॉन्टिनेंट में, देखो मेरी शादी हो चुकी है एक लड़की से, क्योंकि जो क्लैन का मुझ पर एहसान था तो मुझे करनी पड़ गई। जिसमें किंगलिन कहती है ठीक है ये बात तो समझ में आती है। तभी जॉन कहता है वैसे दो और लोग हैं, लेकिन जॉन क्लियरली नहीं बोलता, लेकिन किंगलिन समझ जाती है कि दो और लोग ऐसी लड़कियां जिससे जॉन की शादी हो सकती है, जिससे बेचारी को दिल में काफी बुरा लगता है कि क्यों साला मैं अपने लिए तो चार पांच लेके नहीं घूम रही, ये बंदा आठ दस लेके घूम रहा है, ऐसा क्यों, हमें चाहिए इक्वालिटी। लेकिन बेचारी ऐसा नहीं कर सकती थी, इसलिए वो कहती ठीक है वैसे भी एक लड़के के लिए चार पांच शादियां करना कोई बुरी बात नहीं है। जब फिर जॉन कहता है किंगलिन तुम सच में काफी अच्छी हो, और इसके बाद वो दोनों ही लोग टावर के बाहर निकल जाते हैं और ये एपिसोड मैं वहीं पे एंड कर देता हूँ। तो ये वाला एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। अभी तक लाइक नहीं किया बेशर्म प्राणी, अब तो लाइक कर दो। वैसे पता है मेरे पास एक ट्रम्प कार्ड है किसी से भी काम निकलवा लेने का, जिसका मैं कॉलेज टाइम पे यूज यूज किया करता था और हम सब ने किया होगा, और वो चीज़ है अंडी बंडी संडी। किसी ने इसे यूज़ किया है? comment में बताना मुझे। तो चलो आते हैं एपिसोड पे। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में किंगलिन हर चीज़ के लिए काफ़ी क्यूरियस होती है, जिसके बाद हमें जियो मेंशन दिखाया जाता है, जहां हरा भरा पॉन्ड लाइफ पावर से भरा हुआ होता है, मैपल ट्रीज लगे हुए होते हैं और ठंडी हवा चारों तरफ बह रही होती है। साथ ही फूलों की स्मेल चारों तरफ इन एयर के साथ फैल रही होती है। और फ्लावर्स की स्मेल को स्मेल करने के बाद किंगलिन का जो मूड होता है वो पूरी तरीके से फ्रेश हो गया होता है। साथ ही इस टाइम पे किंगलिन इतने ज़्यादा आइकॉनिक एटमॉस्फेयर और सुंदर जगह को देखकर पहले ही मोहित हो गई होती है, भाई ये जगह उसे पसंद आ गई। साथ ही वो काफ़ी खुश थी कि यह वो जगह है जहाँ पे वो अपने फ्यूचर में रहने वाली थी। साथ ही किंगलिन के चेहरे पे स्माइल को देखकर जोयान भी स्माइल कर रहा होता है।
तभी किंगलिन कहती क्या वास्तव में यही वो जगह है जहाँ पे हम रहने वाले हैं? ये तो बिल्कुल एक फेरी लैंड के जैसा लग रहा है। इस टाइम पे तो किंगलिन को ऐसा लग रहा होता है जैसे वो कोई ड्रीम देख रही हो, क्योंकि जब से वो बच्ची थी उसने हमेशा गरीबी ही देखी थी और उस एटमोस्फेयर से वो ऊपर उठकर आई थी। उसने वास्तव में मर्चेंट अलायंस द्वारा बनाई गई इस आइकॉनिक मैंशन को देखने की उम्मीद कभी नहीं की थी, लेकिन अब वास्तव में उसने यहाँ पे जो यान के साथ फ्यूचर में रहने की उम्मीद शुरू कर दी थी। साथ ही इस टाइम पे उसका छोटा सा चेहरा पूरी तरीके से अट्रैक्टिव रेड हो गया होता है, जिसके कारण वो अट्रैक्टिव लग रहा होता है। तभी जॉन कहता है अरे किंगर, फ्यूचर में तुम्हारे पास इसकी तारीफ करने के लिए बहुत टाइम होगा, भले ही तुम हर दिन हजारों फूलों के बीच में भी सो, ये अभी भी ठीक रहेगा। चलो अब चलकर सभी लोगों से मिलते हैं और देखते हैं सभी लोग आखिरकार कैसे अपनी ट्रेनिंग और कल्टीवेशन कर रहे हैं। जो सुनकर किंगलिन भी तुरंत ही एक्साइटेड हो जाती है और स्माइल के साथ जॉन की तरफ देखते हुए कहती है चलो ठीक है, लेकिन वो थोड़ा सा उदास भी होती है और जॉन को फॉलो करने लगती है। हालांकि जैसे ही वो लोग गेट के पास पहुंचते हैं तभी उन्हें एक तेज आवाज आती है जो कि जियो झान की आवाज थी और ये बंदा हर बार की तरह सबसे ज्यादा एक्साइटेड था। दूसरी तरफ जॉन इस आवाज को सुनकर वो भी थोड़ा सा एक्साइटेड हो जाता है, क्योंकि काफी लॉन्ग टाइम से जॉन ने इन सभी को नहीं देखा था, इसलिए वो तुरंत ही किंगलिन को गेट के उस तरफ ले जाता है। दूसरी तरफ उन दोनों की प्रेजेंस से अचानक ही सभी लोग एक्साइटेड और हैरान रह जाते हैं। यहाँ पे सबसे पहले सभी की नजर जो यान पर पड़ी हुई होती है, जो देखकर वो एक्साइटेड हुए थे, लेकिन छोटे से ब्रेक के साथ ही उनकी नजर किंगलिन पर पहुंची थी, जो देखकर वो लोग हैरान रह गए थे। इस टाइम पे किंगलिन एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल होती है और उसकी कमर के चारों तरफ एक ग्रीन कलर की बेल्ट होती है जो उसकी पतली कमर पे कसकर बंधी हुई होती है और वो जो यान के बगल में खड़ी हुई होती है। दूसरी तरफ हर कोई जो यान की बढ़ी हुई पावर और रिजल्ट पे अब इंटरेस्ट नहीं दिखाता, बल्कि सभी लोग क्यूरियस होते हैं किंगलिन के ऊपर। देखा हम लड़के हमारे साथ ऐसा ही होता है, वो बंदा कितनी मेहनत करके फोर स्टार डाउडी के इंटरमीडिएट लेवल पर पहुंचा, लेट स्टेज पर पहुंचा, घंटा इनको फर्क नहीं पड़ रहा, इनको अभी भी किंगलिन को देखना है। तभी जो झान कहता है मैंने सबसे शर्त लगाई थी ना कि यंग मास्टर जो इस बार फिर से हमें हैरान कर देंगे, देखो मैं फिर भी सही था, लेकिन वास्तव में डोर बंद था, ये कल्टीवेशन कर रहे थे, तो ये फ्लावर जैसी एक्सट्रीमली ब्यूटीफुल लेडी कैसे पैदा हो गई। और ऐसा कहते हुए जो जान तुरंत ही अपना सिर नीचे कर लेता है और नान एरमेंग और बाकी लोगों से बात करता है, तो बाकी सभी लोग भी काफी हैरान होते हैं। और क्योंकि किंगलिन पहली बार सबके सामने आई थी, लेकिन जो या जियो झान को फील हो रहा होता है कि उसकी बॉडी के जो मिस्टीरियस ब्लड पावर है वो धीरे धीरे एक्टिवेट हो रही हो और उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो बेकाबू होकर उसकी बॉडी से बाहर निकल जाएगी, लेकिन वो तुरंत ही शांत हो जाता है और तुरंत ही कहता है क्या ये बात कोइंसिडेंस हो सकता है। और इसके बाद वो काफी ज्यादा शक भरी नजरों से किंगलिन की तरफ देखता है। हालांकि जो मॉन्स्टर या कि याओजो के मिथ थे वो बहुत लंबे समय से चले आ रहे थे, इसलिए वो याओजू के मिथ के ऊपर ट्रस्ट करने की तो जरा भी हिम्मत नहीं करता, क्योंकि वो सपने में भी नहीं सोच सकता था कि सामने वाली लड़की वास्तव में याओजू क्लेन या मॉन्स्टर क्लेन की सेंट हो सकती है, क्योंकि उससे भरोसा नहीं था। ऐसे लोग तो पहले ही मर चुके थे। दूसरी तरफ ले साओलोंग जियो झान जितना तो हैरान नहीं था, लेकिन वो तुरंत ही सोचता है लड़की कौन है, ये यहाँ आई कब, आखिरकार हमें कोई खबर क्यों नहीं मिली।
साथ ही उसकी भौहें बुरी तरीके से सिकुड़ी हुई होती है कि यह लड़की जियो मैंसन के अंदर कैसे आ गई, क्योंकि जियो मैंसन में हर एक अजनबी को इंटर होने से पहले ले साओलोंग ने तुरंत ही सूचित करने का ऑर्डर दिया था और जियो मेंशन के अंदर जियो यान और जेनी को छोड़कर बाकी कोई भी ले साओलोंग के ऑर्डर को वायलेट नहीं कर सकता था, यानी कि उनका उल्लंघन नहीं कर सकता था। तो फिर यह कैसा हुआ? साथ ही यह लड़की अभी सामने आई और जो यान के साथ दिखाई दे रही थी, तो इनका रिश्ता क्या था? सभी के दिल में यही चल रहा होता है। दूसरी तरफ सभी को अपनी तरफ देखते हुए किंगलिन तो काफी ज्यादा परेशान हो जाती है, भाई ऐसा सीन उसने कभी देखा ही नहीं था। और साथ ही ये दोनों जो कांड कर चुके थे उसके कारण ये थोड़ा सा और ज्यादा एम्बेरस फील कर रही होती है, इसीलिए वो तुरंत ही डरते हुए किंगलिन तुरंत ही जो यान के कपड़े पकड़ लेती है, जो देखकर तो सभी लोग काफी ज्यादा क्यूरियस हो जाते हैं, क्योंकि उसने वास्तव में उस डरपोक लड़की के ऊपर दया आ रही होती है। उन्होंने वास्तव में कभी भी किसी भी लड़की को जियान के साथ इतना ज्यादा क्लोज होते हुए और उसके कपड़े पकड़ते हुए नहीं देखा था। और वास्तव में अगर लड़की इतना ज्यादा जियोयान के क्लोज आ सकती थी तो इसका मतलब था कि इनके बीच का जो रिलेशन था वो कोई नॉर्मल रिलेशन तो था नहीं, इसीलिए एक पल में ही पूरा का पूरा हाल शांत हो जाता है। तभी जो झान कहता है ये देखने के लिए काफी अच्छा शो है, मैं शर्त लगा के कह सकता हूँ ये लड़की यंग मास्टर जियो की सबसे अच्छी फ्रेंड होगी, मैं हमेशा सही रहता हूँ। तभी नानर मिंग तुरंत ही जो झान की तरफ देखते हुए कहता हम्म। दूसरी तरफ जिंग हैरान रहती है, फैंग फैंग हैरान होता है, ले सालोंग तो कुछ नहीं बोलता, लेकिन वो ऊपर आसमान की तरफ देखता है और थोड़ा सा उदास देख रहा होता है। और ले सालोंग कुछ ऐसा कहता है जिससे सभी लोग काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। जिसके बाद ले सालोंग जेनी और मुयर को याद करते हुए उसके चेहरे में हल्का सा कड़वाहट का निशान होता है, लेकिन वो अपने थॉट को तुरंत ही साइड कर देता है। दूसरी तरफ जेनी का चेहरा थोड़ा सा उदास होता है और वो काफी ज्यादा बेचैनी से जोयान की तरफ देख रही होती है, लेकिन जोयान की घबराहट को फील करते हुए जेनी का तो दिल ही टूट गया होता है। साथ ही जेनी जो कि वास्तव में एक रिच फैमिली से बिलोंग करती थी, उसके लिए ये बात कोई नई नहीं थी कि एक पर्सन के पास तीन वाइफ और ज्यादा वाइफ होना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन इन दोनों के इतने क्लोज रिलेशन को देखते हुए लग रहा था कि रिलेशन कोई छोटा मोटा नहीं था। साथ ही अब तक जेनी जॉन की तरफ देखते हुए कहती है, जो यान आपने मुझसे इन चीजों को भी छिपा कर रखा, तुम अभी भी डरते हो कि मैं जेलिस हो जाऊंगी, क्या तुम्हारे दिल में मैं सचमुच एक जेलिस लड़की की तरह हूँ? आखिरकार जेनी कितनी भी ज्यादा उदार क्यों ना हो थी तो अभी भी वो एक लड़की ही, और वो वास्तव में जेलिस फील कर रही होती है। लेकिन वास्तव में उसने कुछ भी कहने से पहले जोयान के जवाब सुन लेने का वेट कर लिया कर क्या लाइन जोड़ूं यहाँ पे, चलो हटाओ। यहाँ पे वो कुछ भी जोयान के ऊपर आरोप लगाने से पहले जोयान का जवाब सुनना चाहती थी। दूसरा इन भीड़ में सबसे खतरनाक एक्शन था किंग मुयर का। किंग मुयर ने तो अपनी चेयर की आर्म स्टैंड को पकड़कर ही उखाड़ लिया होता है और किंगलिन के उस हाथ को घूरते हुए जिसने जोयान के हाथ और कपड़ों को पकड़ रखा होता है, उसकी आंखों में तो आंसू चमक रहे होते हैं। अब चाहे कोई इसे जेलिसी कहे या निराशा या शायद अनिच्छा भी या फिर चिंता, इस टाइम पे मुयर को अपने दिल में काफी बुरा लग रहा होता है। किंग मुयर को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता कि उसे ऐसा क्यों फील हो रहा है, लेकिन बस उसे लग रहा था कि उसकी कोई कीमती चीज उससे छीनी जा रही है, उसका दिल खाली हो गया है और ये जो फीलिंग थी उसे वास्तव में काफी हेल्पलेस और कमजोर बना रही होती है, जिससे वो तुरंत ही कहती है मैं ये बिल्कुल नहीं चाहती। साथ ही इस टाइम पे उसने जॉन के साथ काफी लॉन्ग टाइम बिताया था, लेकिन वास्तव में उसे नहीं पता था कि जो यान के पास ऑलरेडी इतनी प्यारी एक लड़की है।
और जॉन का इस लड़की के साथ इतना क्लोज रिलेशन है, साथ ही वो जोयान का उसके उसको लेकर जो बिहेवियर होता उससे वास्तव में इस टाइम पे अनसेटिस्फाइड लग रही होती है, जिसके कारण वो खुद से ही कहती है क्या जियान वास्तव में मुझे इग्नोर करता था? क्या मैं इस लड़की जितनी अच्छी नहीं हूँ? क्या वास्तव में ये लड़की मुझसे ज़्यादा अच्छी है? क्या वास्तव में वो इस लड़की को पाने के लिए और पाने के बाद मुझसे दूर हो जाएगा? और इस टाइम पे तो किंग मुयर ये सब सोचते हुए उसके आंसुओं को रोकने की नाकाम कोशिश कर रही होती है और दांतों को कसकर उसने भींच रखा होता है। दूसरा बेचारा किंग हाउरान पहले जो यान की तरफ देखता है, फिर किंग मुयर की तरफ, तो उसका चेहरा बदसूरत हो जाता है और उसका हाथ कसकर जकड़ा हुआ होता है। तो साथ ही वो थोड़ा सा एम्बेरस और हैरान भी था। और इसके बाद वो किंगलिन की तरफ देखता है तो वो सोचता है क्योंकि जियो यान उसका ब्रदर है तो उसके पास जितनी ज्यादा सुंदर लड़कियां होंगी, एक बड़े भाई के नाते उसे जियोन के लिए खुश होना चाहिए, पकड़ के खींच के दो कान के नीचे लगाने चाहिए। ये बंदा खुश हो रहा है, जाओ मौज करो, डाउडी कॉन्टिनेंट के अंदर जितनी लड़कियां हैं सब तुम्हारी हैं। काइलिन ऐसी तैसी कर देगी जियोन की। साथ ही साथ ये जो यंग लड़की थी ये काफी ब्यूटीफुल थी और जेनी और किंग मुयर से बिल्कुल भी कम नहीं थी। लेकिन किंग हारान को पता था कि उसकी सिस्टर को जो लड़का पसंद था वो जियोयान था, और भला कौन नहीं चाहता कि उसकी सिस्टर को एक ऐसा लड़का मिले जो काफी होनहार और पावरफुल हो और काफी जीनियस भी। लेकिन वास्तव में क्या वो ये चाहेगा कि उसकी सिस्टर एक ऐसे हस्बैंड को चूज करे जिसे अपने हस्बैंड को इतनी सारी लड़कियों के साथ बांटना पड़े? हालांकि वो अभी भी दिल में ये उम्मीद कर रहा था कि जियान और किंग मुयर शायद एक साथ हो सकते हैं, लेकिन उसे वास्तव में ये उम्मीद नहीं थी कि जॉन किसी भी अननोन लड़की को अपने साथ ले आएगा। और किंग हारान वास्तव में ये चीज अपने दिल में एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा होता। लेकिन किंग हारान क्योंकि उसका दिल काफी बड़ा था और वो समझदार व्यक्ति था, इसीलिए उसने तुरंत ही समझ लिया होता है कि ये जॉन का पर्सनल मामला है। और क्योंकि वो एक बड़ा भाई था तो वो अपने सेकंड ब्रदर या कि भाई के लिए चीजों को मुश्किल कैसे बना सकता था, इसीलिए वो तुरंत ही कहता है ब्रदर ये लड़की तो सच में काफी ज्यादा ब्यूटीफुल है, तो इस ब्यूटीफुल से मेहमान को क्या हम सभी लोगों से नहीं मिलवाओगे? हमें तो बताओ ये कौन है। और जॉन के जवाब का इंतजार करने लगता है, जो सुनकर जॉन भी अपनी हेजिटेशन और घबराहट को साइड में रखता है और कहता है हाँ हाँ बिग ब्रदर मैं वो जो मैं। और इसके बाद जॉन धीरे धीरे सबकी तरफ देखता है और इसके बाद वो तुरंत ही कहता है यह वास्तव में मेरी गलती है। और इसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है ये है। और इसके बाद उसकी नजरें किंग मुयर और जैनी के ऊपर जाती हैं तो जॉन एक पल के लिए झिझक जाता है। हालांकि जैनी के शांत इंप्रेशन और किंग मुयर जिसने खुद को रोक रखा होता है उसकी ओर देखते हुए तो जॉन के माथे से ठंडा पसीना सा बहने लगा होता है और जॉन जो कहना चाहता था उन वर्ड्स को वापस ले लेता है। जॉन को पता था अगर एक भी गलत वर्ड यहाँ पे मैंने बोल दिया ये दोनों यही कच्चा खा जाएंगी। जिसके बाद जॉन किंग हारान की तरफ देखता है तो किंग हारान जॉन की नजरों को तुरंत ही समझ जाता है और तुरंत ही उदास होते हुए आह भरता है। और इसके बाद वो तुरंत ही कहते हैं मुझे डर है ब्रदर की सबसे बिग ब्रदर इस मामले में तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता, ये मामला तुम्हारा है, तुम ही संभालो। दूसरी तरफ ले साओलोंग, जियो जान और बाकी के सभी लोग अपना सुर घुमा रहे होते हैं और एक दूसरे के तरफ देख रहे होते हैं। उनके चेहरों से भी पसीना बह रहा होता है। वो तुरंत ही कहते हैं यंग मास्टर जियो तो सच में काफी ऑनेस्ट हैं। और इस टाइम पे वो जियो यान को काफी सीक्रेटली देख रहे होते हैं, जहाँ जियो जान तुरंत ही कहता है मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है, यंग मास्टर जियो काफी बुरी मौत मरने वाले हैं, मैं तो ये देख भी नहीं पाऊंगा। दूसरी तरफ जियो यान के ऐसे इंप्रेशन देखकर वो सब समझ गए होते हैं कुछ तो गड़बड़ है। तभी जियो यान अपने चेहरे से पसीने को पोंछते हुए बड़ी मेहनत करके एक वाक्य कहता है, ये किंगलिन है, जो सुनकर तो सभी लोग काफी ज्यादा नाराज हो जाते हैं। I mean सिर्फ दो ही लोग, तुम लोग जान गए होगे कौन दो। जहाँ ले सावलो अपने दिल में चीखते हुए कहता है, मुझे तो चक्कर आ जाएगा, ये माहौल इतना बेकार क्यों है और मिस्टर जियोयान को समझ में क्यों नहीं आ रहा कि इतने प्रीसियस मोमेंट पे इस लड़की का नाम कोई नहीं जानना चाहता, नाम के बजाय इन दोनों के बीच का रिलेशन मायने रखता है। पता नहीं क्यों मेरे यंग मास्टर जियो लड़कियों के सामने आते ही सब कुछ बोलना भूल जाते हैं, उनकी पूरी नॉलेज गायब हो जाती है। इस टाइम पे ले सालोंग अच्छे से जानता था कि अगर जॉन ने रिलेशन नहीं बताया तो ये दोनों लड़कियां उसे पेल देंगी, और अगर जॉन ने रिलेशन बताया तो भी ये दोनों लड़कियां जॉन को पेल देंगी। मतलब पिलाई तो पक्की थी, मतलब पीटने वाली भाई, वो वो वाली नहीं, खिलाई पिलाई वाली पिलाई नहीं भाई, पीटने वाली पिलाई होने वाली जॉन की। दूसरी तरफ इस टाइम पे तो किंगलिन ने भी फील कर लिया था कि कुछ तो गड़बड़ है बाबू मोसाई, इसलिए वो तुरंत ही हैरान होते हुए जेनी और मुयर की तरफ देखती है तो उसकी आंखें थोड़ा सा रुक जाती हैं और वो जॉन के कपड़े से अपने हाथ को पीछे हटाना चाहती थी, लेकिन उसे समझ में नहीं आ रहा था कि हाथ कहाँ पे रखूं मैं, इसीलिए बस जॉन के हाथ को ही वो पकड़े रहती है। दूसरी तरफ यहाँ का माहौल और भी ज्यादा गर्मा गर्म हो गया होता है। जॉन को तो ऐसा लग रहा था किसी ने पहाड़ उठाकर उसकी खोपड़ी के ऊपर रख दिया है। जॉन सांस भी नहीं ले पा रहा था कि भाई मैं अब बोलूं क्या। देख रहे हो इस बंदे को, मतलब मुझे ये बताओ इसके पास इतनी सारी वाइफ है, अब इसको क्या जरूरत है और लड़कियों की। सीधा बोल दे मेरी बीवी है, बात खत्म, तुम लोगों की मुझे कोई जरूरत नहीं है, भाड़ में जाओ। हाँ, लेकिन इसको और चाहिए, दिल मांगे मोर, इसीलिए यह धोखा दे रहा है, धोखेबाज। जहन्नुम के अंदर इसे गर्म तेल के अंदर तला ना जाए तो कहना। दूसरी तरफ जो यान जितनी ज़्यादा देरी करता जा रहा होता है, किंगलिन भी उतनी ज़्यादा उदास होती जा रही होती है और निराश भी। और किंगलिन को उदास और निराश होता हुआ देखकर जॉन एक बात तो समझ गया था कि अब और देरी तो नहीं की जा सकती, वरना किंगलिन अपने दिल में जो यान को कभी माफ नहीं करेगी। इसलिए इसलिए जॉन तुरंत कहता है डैम it, अब मैं और नहीं रुक सकता। और कुछ सांस लेने के बाद जॉन खुद को कंट्रोल करता है और एक कदम आगे बढ़ाता है। और जॉन की हरकतों को देखकर सभी लोग थोड़ा सा रिलैक्स फील करते हैं, जिसके बाद जॉन खड़ा होता है तो बाकी लोगों को तो जॉन के सवाल जवाब से कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन बात इन लड़कियों की थी जो जॉन की हर एक बात पे पूरी तरीके से डिपेंड होने वाली थी और जो भी प्रतिक्रिया होने वाली थी बोलने के बाद वो केवल जो यान को झेलनी थी। इसलिए जॉन तुरंत ही कहता है उसका नाम किंगलिन है और वे मेरी ड्यूकी कॉन्टिनेंट की ओल्ड फ्रेंड है, हालांकि कुछ रीजन है जो मैं आपको नहीं बता सकता, वो डाउडी कॉन्टिनेंट में आई। साथ ही जॉन ने हर एक वर्ड को काफी ज्यादा सोच समझ के बोला था। उसे डर था कि अगर कुछ भी गलत मुंह से निकल गया तो जेनी और किंग मुयर नाराज होंगी। तभी जॉन कहता है लेकिन डाउडी कॉन्टिनेंट में पहुंचने के बाद उसके पास पर्याप्त लेवल और हेवन और अर्थ के लॉ नहीं थे, इसलिए उसे सील कर दिया गया था एक स्पेशल जगह पर, जब तक कि वो डाउडी लेवल तक ब्रेक थ्रू नहीं कर जाती। उसे पीछे हटना पड़ गया था, लेकिन डाउडी पर ब्रेक थ्रू करने के बाद मैंने सील तोड़ दी, सो तो है। और यही एक कारण है कि अचानक किंगलिन मेरे साथ दिखाई दी है। देखा, बंदे ने बात कह भी दी और किसी को समझ में भी नहीं आई। तुम लोग मुझे डबल मीनिंग वाला बंदा कहते हो ना, देखो जियान डबल मीनिंग खेल रहा है, रोक लो जियो यान को।
जॉन की बात को सुनकर हर एक चीज़ जो है इन लोगों को पता चल जाती है, जैसे ये लोग थोड़ा सा रिलैक्स फील करते हैं। लेकिन जॉन की बात सुनने के बाद ये उस जगह के बारे में क्यूरियस हो गए थे जहाँ ये लड़की कैद थी कि आखिरकार वो ऐसी कौन सी जगह थी जो हेवन और अर्थ के लॉस को प्रोटेक्ट कर सकती है, हेवन को चैलेंज दे सकने वाला ऐसा कौन सा ट्रेजर होगा। लेकिन उन्हें पता है जॉन इसके बारे में उन्हें बिल्कुल नहीं बताएगा। हालांकि यहाँ पे लड़कों के लिए तो नॉर्मल स्पष्टीकरण ही पर्याप्त होते हैं, इसे मैं एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। मैंने आज ही अपने दोस्त को फोन किया और कहा भाई चल चाय पीने चलते हैं। उसने कहा नहीं आ सकता, खेत में काम है तो वहाँ पे जाना है। मैंने कहा ठीक है। घर आने के बाद मुझे पता चला खेत में कोई और काम चल रहा था। खैर छोड़ो, आगे चलते हैं। इस टाइम पे जेनी और किंग मुयर बस जो यान को ही देख रही होती है, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि ये तो अभी स्टार्टिंग है, जॉन आगे भी चीजें बताएगा। इसीलिए जेनी तुरंत ही जॉन की तरफ देखते हुए कहती है आगे क्या। हालांकि उसकी बात काफी ज्यादा शांत दिखाई दे रही होती, लेकिन इस शांति के पीछे की अशांति को हर कोई फील कर सकता था। दूसरी तरफ जॉन इस बात के अंदर की पावर को फील कर सकता था, जिससे तो उसका चेहरा पीला पड़ जाता है। और जॉन के इंप्रेशन में बदलाव को देखकर बस जेनी के इमोशन डिमोशन में बदल जाते हैं और वो तुरंत ही समझ गई होती कि जॉन वास्तव में क्या सोच रहा था। हालांकि वास्तव में जेनी वो अपने दिल में अंदाजा लगा चुकी थी, लेकिन वो बस पूरी घटना को डिटेल में समझना चाहती थी और किंग मुयर को इस बात को समझने देना चाहती थी ताकि सब किस हर किसी को पूरा स्पष्टीकरण मिल सके। और बात बस इतनी ही थी, बाकी सब खत्म हो गया। हालांकि जॉन के थॉट गलत नहीं थे, लेकिन बेचारा था तो भोला भाला लड़का ही, वो वाला लड़कियों के दिल की बात को कैसे समझ सकता था। तभी जॉन कहता है उस जगह पर जाने के बाद मुझे मॉन्स्टर क्लेन की ब्लड की स्मेल आ रही थी। और इसके बाद जॉन बात करते हुए किंगलिन की तरफ देखने लगता है। दूसरी तरफ किंग मुयर तो काफी ज्यादा गुस्से से जॉन को देख रही होती है। तभी मुयर तुरंत ही कहती है आगे क्या हुआ और इसका किंगलिन से क्या लेना देना है। और इस टाइम पे जिंग सही थी, हर किसी का क्वेश्चन था। तभी जॉन किंगलिन की तरफ इशारा करते हुए कहता है यही पूरा का पूरा उस क्वेश्चन का आंसर है जो आप मुझसे पूछ रही हैं। जॉन को यहाँ पे अच्छे से पता था अगर वो यहाँ इनके सवालों के जवाब देता रह गया तो मामला बिगड़ सकता था, और अगर जेनी और मुयर को जल्दी ही शांत नहीं किया गया तो यह उसके लिए काफी खतरनाक भी होता और इसका बेनिफिट जॉन को कुछ भी नहीं होता। तभी सभी लोग तुरंत ही कहते हैं किंगलिन, और अनटेस्टेड तरीके से किंगलिन की तरफ देखने लगते हैं। दूसरी तरफ जॉन किंगलिन के बगल में काफी ज्यादा वीक दिख रहा होता है। साथ ही जॉन ने जो पहले कहा था उसके अकॉर्डिंग तो किंगलिन अभी अभी डाउडी लेवल पर ब्रेक थ्रू कर रही थी, तो वो वाला कोई भी कॉन्ट्रीब्यूशन जो यान के लिए कैसे दे सकती थी और हर एक क्वेश्चन का आंसर किंगलिन कैसे हो सकती थी। तभी जो यान के हर एक बंदे के सामने के शक को देखकर जॉन एम्बेरस होते हुए अपना सिर हिलाते हुए कहता है किंगलिन की जो बॉडी है और फिजिक्स है वो काफी खास है, और ऐसा इसलिए क्योंकि किंगलिन ने मेरे लिए अपना सब कुछ सेक्रीफाइस कर दिया। साथ ही उसने अपने मॉन्स्टर लेवल के ब्लड को सेक्रीफाइस कर दिया, जिसके कारण मैं उसे सक्सेसफुली रिफाइन कर रिफाइन करने में कैपेबल हो सका हूँ। हालांकि जॉन ने यहाँ पे किंगलिन की आइडेंटिटी को रिवील नहीं किया होता, क्योंकि वो अभी भी इस चीज़ से झिझक रहा होता है, क्योंकि अगर वो किंगलिन की आइडेंटिटी बता देता कि वो वास्तव में मॉन्स्टर क्लेन की सेंट है और अभी भी जीवित है, तो डाउडी कॉन्टिनेंट के अंदर यह कोई मामूली बात नहीं होती और पूरे ही डाउडी कॉन्टिनेंट के अंदर एक नए ही दौर की उथल पुथल मच जाती। दूसरी जॉन की बात को सुनकर किंगलिन तुरंत ही एम्बेरस होते हुए अपना सिर नीचे कर लेती है और अपने पैर से जमीनों में गोल गोल घेरा बना रही होती है। उसका जो चेहरा होता है पहले ही गोल्डन रेड हो चुका होता है और किंगलिन के ऐसे इंप्रेशंस को देखकर यहाँ सभी लोग समझ गए होते हैं कि उस टाइम का जो अट्रैक्शन था वो कितना ज़्यादा अट्रैक्टिव रहा होगा। हाँ भाई, इमेजिनेशन में और इमेजिन करने में हम लड़के पहले ही काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, इसलिए सब लोग हंसने लगते हैं। हालांकि किंग हावरान किंग मुयर के रिलेशन को लेकर थोड़ा सा सीरियस लग रहा होता है, लेकिन फिर भी उसके चेहरे पर हल्की सी हरकत होती है जैसे वो बस स्माइल को दिखाना चाहता हो। लेकिन वो अपने दिल में तुरंत ही कहता है क्योंकि इस लड़की ने वास्तव में जोयान के लिए अपने ब्लड और अपनी सबसे कीमती चीज सेक्रीफाइस कर दी थी, तो जोयान को वास्तव में दूसरों के सामने उसे एम्बेरस और हारते हुए नहीं देखना चाहिए था, और जोयान ने ऐसा नहीं किया था, इसीलिए जोयान रियल पर्सन था। जो सोचकर किंग हावरान थोड़ा सा रिलैक्स फील करते हैं। साथ ही उन्हें पता था कि अगर जोयान किंग मुयर को भी एक्सेप्ट कर लेता है तो वो उसके साथ कभी भी बुरा बिहेव तो नहीं करेगा। लेकिन दूसरी तरफ जैनी, किंग मुयर और जिंग, उन्हें इतने सारे लोगों के सामने वास्तव में इन चीज़ों का खुले तौर पर बात करने का एक्सपीरियंस नहीं था, इसलिए वो लोग तुरंत ही अपने सिर को नीचे कर लेती हैं। दूसरा मामला समझ में आ जाने के बाद जैनी बिल्कुल एक समझदार पर्सन की तरह अपने सिर को हिलाते हुए तुरंत ही इस चीज को एक्सेप्ट करती है और उसका चेहरा काफी सॉफ्ट हो गया होता है। जाहिर उसे जोयान के रीजन को एक्सेप्ट करने के लिए एक वैलिड रीजन मिल गया था, लेकिन अभी भी उसे थोड़ा सा अपने दिल में जेलिसी फील हो रही होती है और वो गुस्से से ही जोयान को घूर रही होती है, जैसे कि वो जोयान को पनिशमेंट देना चाहती हो। दूसरी तरफ जोयान भी वास्तव में पनिशमेंट से बचने की कोई भी हिम्मत नहीं करता और चुपचाप तरीके से अपना सिर हिला देता है। लेकिन वास्तव में उसे उम्मीद नहीं थी कि जैनी जो कुछ टाइम पहले वास्तव में इतनी ज्यादा गुस्से से उसे देख रही थी, एक ही सेकंड में उसका पूरा गुस्सा गायब हो जाएगा, जो कि उसके लिए थोड़ी सी रिलैक्स की बात थी। दूसरी तरफ किंग लिन जो कि जैनी और किंग मुयर को देख रही होती है, उनके चेहरे और समझदारी को देखकर वो तुरंत ही दिल्ली दिल में उनकी काफी तारीफ भी करती है। जिसके बाद किंग लिन तुरंत ही कहती है वास्तव में ब्रदर जोयान काफी अच्छी सिचुएशन में है और काफी ज्यादा लकी है। किंग लिन ने फील किया था वो यहाँ पे काफी अच्छी पोजीशन में थी, इसलिए वो काफी खुश होती है। साथ ही वो जैनी और किंग मुयर के बारे में इतनी ज्यादा घबराई हुई नहीं थी जितना शुरू में जब जैन ने उनके बारे में बताया था तब घबराई हुई थी। साथ ही उसे जैनी से थोड़ा सा अपनापन सा फील हुआ था, लेकिन फिर भी वो बाहर नहीं जा सकती थी और यहाँ पे कुछ भी बोलने से पहले झिझक रही होती है। दूसरी तरफ किंगलिन को अपनी तरफ देखते हुए और उसकी मासूम सी शक्ल को देखते हुए जो काफी प्यारी थी, जैनी किंगलिन की तरफ एक फ्रेंडली स्माइल पास करती है और ये देखकर जैन थोड़ा सा ठीक ठाक फील करता है कि चलो इसने तो इसे एक्सेप्ट किया। जिसके बाद वो अपनी आंखें मुयर की तरफ घुमा लेता है और जॉन का दिल जो बस एक सेकंड पहले रिलैक्स फील कर रहा था वो फिर से सुई की नोक के ऊपर लटक जाता है। हालांकि किंग मुयर का चेहरा लाल था और नीचे की तरफ झुका हुआ होता है, लेकिन कोई भी देख सकता था कि किंग मुयर अपने जूते से फर्श को बुरी तरीके से पीट रही होती है और पीस रही होती है और बस लिटिल लायर लिटिल लायर बड़बड़ा रही होती है। और उसके ऐसे बिहेवियर को देखकर तो जो यान पसीने से तरबतर हो जाता है। हालांकि मुयर बिल्कुल बेवकूफ़ नहीं थी, मतलब बेवकूफ़ नहीं थी, और जो यान के वैलिड रीजन को सुनने के बाद उसके दिल का गुस्सा भी काफी कम हो गया था। लेकिन वो वास्तव में इस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी कि क्या वास्तव में अब जो यान अपनी फीलिंग्स को किंग लिन की तरफ डाइवर्ट कर देगा।
और क्योंकि वो अपनी बातों को कहने में अच्छी नहीं थी, वो केवल जमीन में बढ़ रही चींटियों के ऊपर ही अपना गुस्सा निकाल सकती थी। दूसरा भला जियान को यह कैसे पता नहीं चलता कि यह लड़की क्या सोच रही थी, इसलिए तो जियान के चेहरे पर तुरंत ही क्वेश्चन मार्क बन जाता है। तभी यानी तुरंत ही अपने बालों को पीछे करते हुए कहती है, ब्रदर जियान क्या आप जानते हैं जब आप रिट्रीट में थे तो उस दौरान मुयर ने आपकी कितनी ज्यादा चिंता की थी? वो तो लगभग ठीक से खा भी नहीं रही थी और सो भी नहीं रही थी, क्या आपको उससे अच्छे से बात नहीं करनी चाहिए? भला जैनी किंग मुयर के थॉट को कैसे नहीं समझ सकती थी और उसे उम्मीद थी कि जोयान इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की थोड़ी तो कोशिश करेगा, लेकिन जोयान की सुस्ती को देखकर तो जैनी भी निराश हो गई थी, इसलिए वास्तव में उसे जॉन को समझाने के लिए आगे आना पड़ा था। दूसरे जॉन तुरंत ही जैनी की बात का मतलब समझ जाता है और तुरंत ही माफी वाली स्माइल के साथ तुरंत ही कहता है, तो मुयर वास्तव में मेरे लिए इतनी ज़्यादा काइंड है, तो एक बार मैं अपने सारे रिचुअल्स और कामों को कंप्लीट कर लूँ तो अब मेरे पास फ्यूचर में करने के लिए कोई ज़्यादा काम नहीं है, तो मैं आप लोग के साथ काफ़ी ज़्यादा टाइम बिता सकता हूँ, ठीक है। दूसरी तरफ जियो झान तुरंत ही अपने दोनों हाथों से अपने चेहरे को ढक लेता है। वो वास्तव में इस चीज़ को देखना बर्दाश्त नहीं कर सकता था, इसलिए अपने दिल में चिल्लाता है, हे भगवान, दो हाथ है लेकिन दस लड्डू। और इसके बाद वो अपने दिल में तुरंत ही कहता है, यंग मास्टर जी आपको कुछ भी नहीं कहना चाहिए, आपका क्या मतलब है, मैं आपके साथ ज़्यादा टाइम नहीं बिता सकता क्या? क्या आप केवल इनके साथ ही अपना टाइम स्पेंड करेंगे? साथ ही वो तुरंत ही कहता है, यंग मास्टर जी आप कल्टीवेशन करने में इतने टैलेंटेड हैं, फाइट करने में उससे भी ज़्यादा टैलेंटेड, लेकिन यह आपकी बोलती क्यों बंद हो गई है? लड़कियों के साथ बात करते हुए तो आप काफ़ी ज़्यादा बेवकूफ़ लगते हैं। दूसरी तरफ जोयान से अपना नाम सुनते हुए किंग मुयर उसे अपने दिल में थोड़ी खुशी फील होती है, लेकिन वो तुरंत ही वापस से नाराज और शिकायत करते हुए कहती है, लिटिल लायर, तुम्हारे पास तो वास्तव में काफ़ी खाली टाइम है, है ना? पिछली बार मुझसे किसी ने कहा था कि वो मेरे और सिस्टर जेनी के साथ मार्केट में खरीदारी करने के लिए जाना चाहता है, लेकिन वास्तव में उसे तो शायद ये बात अब याद भी नहीं। मुयर की बात को सुनकर तो जॉन तुरंत ही समझ जाता है कि उसने जो सेंटेंस पहले बोला था वो वास्तव में पूरी तरीके से गलत था, उसे वास्तव में कुछ और कहना चाहिए था और कुछ अच्छा कहना चाहिए था। दूसरी तरफ जेनी उदास चेहरे के साथ जोयान की तरफ देखते और कहती, क्या ये लड़का इतना इडियट है, क्या वो वास्तव में कुछ अच्छा नहीं कह सकता था और थोड़ी फिक्र नहीं जता सकता था? जिसके बाद जॉन तुरंत ही एम्बेरस होता है और सभी किसी हर किसी अपने चेहरे को छिपाने वाले इंप्रेशन को देखता है और उन्हें हंसते हुए देखता है। तो जॉन अपने सिर को खुजलाते हुए एम्बेरस होते हुए कहता है, ठीक है कोई बात नहीं, मैं बाद में अपने ब्लड को पूरी तरीके से मास्टर कर लूंगा और उसके साथ खुद को फ्यूज कर लूंगा। मैं आपसे वादा करता हूँ कि कल मैं आपको, सिस्टर जेनी को और किंग लिन को एक साथ मार्केट में ले जाऊंगा, जो कुछ खरीदना है आप लोग खरीद लेना, क्या ये ठीक है? हालांकि किंग मुयर का मुंह फूला हुआ होता है, लेकिन जॉन के बिहेवियर को देखकर वो समझ गई होती कि जॉन केवल उसे इसलिए नहीं छोड़ेगा क्योंकि उसके पास एक नया लव आ गया था, इसलिए उसका दिल थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है। लेकिन वो अभी भी जॉन के साथ नाराजगी जता रही होती है। साथ ही उसे लग रहा होता है जॉन वास्तव में थोड़ा बहुत लापरवाह है, इसलिए वो तुरंत ही पूछते हुए कहती है, और इसके अलावा? तभी जॉन कहता है, और और पूरी तरीके से हैरान रह जाता है। अब तो जॉन के पास वर्ड ही नहीं बचे थे कि अब क्या बोलूं और इसके अलावा का अलावा क्या बोलूं मैं इसे। जॉन कैसे कंफ्यूज देखकर मुयर उसका चेहरा तुरंत ही उदास हो जाता है। तभी जेनी तुरंत ही जोयान को डिफेंड करते हुए आगे आती है और कहती है इसके अलावा हम ब्रदर जोयान को थोड़ी सी पनिशमेंट दे सकते हैं और सिस्टर मुयर जो चाहे वो कह सकती हैं, साथ ही हम वहीं जाएंगे जहाँ पे सिस्टर मुयर कहेंगी, ये कैसा रहेगा। हालांकि वो दिल्ली दिल में थोड़ा सा उदास फील करती है लेकिन वो अभी भी जॉन को डिफेंड कर रही होती है। तभी मुयर तुरंत ही कहता है नेक्स्ट, और अपने दिल में तुरंत ही उसकी उदासी दूर हो जाती है और उसकी आंखें घूमते हुए जैसे कुछ सोच रही हो कि जोयान को इसकी भरपाई भला कैसे करनी चाहिए। साथ ही उसके चेहरे पर अचानक ही खुशी बढ़ने लगती है, जो देखकर तो चेहरे का चेहरा सुन्न हो जाता है कि अब ये इससे क्या कहने वाली है। जिसके बाद मुयर जोयान की तरफ देखती है जो कि गुस्से में मतलब बेचारा उदास होता है, तो रिलैक्स फील करते हुए प्राउडफुल तरीके से कहती है हालांकि मुझे अभी समझ में नहीं आ रहा कि मैं आपसे क्या कहूँ, इसीलिए हम लोग मार्केट में खरीदारी करते हुए बात करेंगे और जब मैं अपना मन बना लूंगी तो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन आपको वो करना ही होगा। जो सुनकर जो है चुपचाप अपना सिर हिला देता है क्योंकि उसके पास दूसरा कोई ऑप्शन था ही नहीं। जैसे किंग मुयर सक्सेसफुल होने वाली नजर को फील करते हुए तुरंत ही स्माइल करती है और जोहान तुरंत ही एम्बेरस होकर स्माइल करता है। तभी किंग हावरान भी अपने दिल में मुयर के इंप्रेशन को देखते हुए कहते हैं मुझे वास्तव में उम्मीद है कि मुयर और जॉन फ्यूचर में एक साथ आ सकते हैं। साथ ही मुयर को स्माइल करता हुआ देखकर और उसके चेहरे पे खुशी को देखकर उनकी सारी ही चिंता दूर हो गई होती है। और इसके बाद स्माइल करते हुए वो किंगलिन की तरफ देखते हैं। दूसरी तरफ किंगलिन जब देखती है कि जोयान इन दो लड़कियों के बीच में वास्तव में इतनी बुरी तरीके से फंस रहा होता है तो उसके चेहरे पर तो एक अजीब ही स्माइल होती है, साथ ही वो थोड़ा सा उदास भी फील कर रही होती है। और जोयान भी जब किंगलिन की ऐसी नजरों को देखता है तो भले ही उसने किंगलिन को सब कुछ बता दिया था और मेंटली प्रिपेयर था, अभी भी जोयान को अपने दिल में थोड़ा सा नुकसान फील होता है और वास्तव में किंगलिन भी थोड़ा सा उदास होती है। तभी जैनी आगे आते हुए कहती है सिस्टर किंगलिन, आपने मेरे लिटिल ब्रदर के लिए काफी बड़ा सेक्रीफाइस किया है, साथ ही डाउडी कॉन्टिनेंट में आप नई आई हैं, ये जगह आपके लिए अननोन होनी चाहिए, इसीलिए आपको ब्रदर के साथ ज्यादा से ज्यादा टाइम बिताने की जरूरत है ताकि आप इस जगह के बारे में जान सके। किंगलिन के चेहरे पर नुकसान को जैनी ने साफ तौर पर देख लिया होता है, इसलिए जैनी तुरंत ही स्माइल करते हुए जो यान को याद दिलाती है कि उसे कभी भी दोबारा ऐसा फील मत कराना। जिसपे जॉन थोड़ा सा ऑकवर्ड फील करता है और तुरंत ही माफी मांगता है और पागलों की तरह हंसने लगता है। दूसरी तरफ किंगलिन जैनी की काइंडनेस को देखकर काफी ज्यादा हैरान होती है और अपने दिल ही दिल में किंगलिन ने पहले ही जैनी को सिस्टर के तौर पर एक्सेप्ट कर लिया होता है। साथ ही जैनी के काइंड बिहेवियर और किंगलिन के इंप्रेशन को देखकर जो यान भी रिलैक्स फील करता है। जिसके बाद जॉन कहता है किंगर, मैं आपको इन सभी लोगों से इंट्रोड्यूस कराता हूँ, ये हैं डेमन ट्राइब के किंग एम्परर किंग हाओरान और ये मेरे ब्रदर हैं, ब्रदर किंग। जिसके बाद जॉन सभी से मिलवाता है और किंगलिन सभी से मिलकर काफी हैरान होती है और उसे कभी भी उम्मीद नहीं थी कि जॉन का एल्डर ब्रदर यहाँ पे वास्तव में इतना ज्यादा हाई लेवल का हाई पोजीशन वाला पर्सन होगा। और किंग हाओरान का सामना करते हुए तो वो बेचारी काफी कंफ्यूज भी होती है। तभी किंग हाओरान बिना किसी अकड़ के बस एक फ्रेंडली स्माइल किंगलिन की तरफ पास कर देते हैं, जिससे किंगलिन को अपने दिल में काफी रिलैक्स फील होता है और वो तुरंत ही उन्हें ग्रीट करती है, लेकिन वो वास्तव में थोड़ा सा डरी हुई होती है। जिसके बाद जॉन बताता है ये मर्चेंट अलायंस के लीडरों में से एक ऑक्शन हाउस के मैनेजर और ह्यूमन ट्राइब के लीडर एम्परर की बेटी सिस्टर जेनी है। जो देखकर तो किंगलिन तुरंत ही कहती है क्या ह्यूमन ट्राइब एम्परर की डॉटर। किंगलिन को वास्तव में उम्मीद नहीं थी कि जॉन ने केवल कुछ ही सालों के अंदर डाउडी कॉन्टिनेंट के अंदर इतना कुछ कर डाला है कि उसकी टीम में इतने पावरफुल दिग्गज लोग हैं। इसीलिए वो उसे ऐसा फील होता है जैसे उसकी हार्ट भी रुक गई हो और चीज़ों को समझने और एक्शन लेने से पहले उसे काफ़ी टाइम लगता है, जिसके बाद वो पोलाइटली से हिलाती है। जिसके बाद जॉन बताता है ये ब्रदर किंग की लिटिल सिस्टर किंग मुयर है, ये है मेरे ब्रदर ले साओलोंग, जी इंग, जियो जान, नान एरविंग और फैंग फैंग, और एक एक करके सभी से फैमिलियर कराता है। साथ ही जैनी और सभी लोगों के लेवल, उनकी सिचुएशन और पोजीशन के बारे में सुनकर किंगलिन के तो दिल में उथल पुथल मच गई होती है और वो बस यही सोच रही होती है कि जॉन इन सब में किस लेवल पर है जो इन सभी को लीड कर पा रहा है। हालांकि उसने सुना था कि ब्रदर जॉन ने कहा कि ये सभी लोग उसके ब्रदर थे, लेकिन वो जानती थी ये केवल जॉन के ऑर्डर के कारण होना चाहिए कि वो जियो यान के ब्रदर थे। और वास्तव में जॉन अभी भी अपने लोगों को इतना ज़्यादा क्लोज करके रखता है और उन्हें अपने साथ वाले लोगों को एज अ ब्रदर ट्रीट करता है। उसे अपने दिल में जियो यान के लिए जो प्यार होता है वो बढ़ता हुआ फील होता है। जिसके बाद सभी को ग्रीट करने के बाद वो वास्तव में वहीं खड़ी की खड़ी रह जाती है, बैठना ही भूल जाती है क्योंकि बेचारी को काफी बड़ा शौक लगा था। जिसके बाद जॉन तुरंत ही कहता है एंसेस्टर के बारे में क्या, एंसेस्टर कहाँ पर है? और जॉन तुरंत ही इधर उधर देखने लगता है, लेकिन जियो याओ उसे कहीं दिखाई नहीं देते। तभी ले सालोंग कहते हैं फाइव स्टार लेवल पर ब्रेक थ्रू करने के बाद वो तो एक अलग ही पर्सन बन गए। वो हर दिन टहलने और आराम करने के लिए शहर के बाहर शहर पे चले जाते हैं। तभी जॉन कहते हैं अच्छा तो एंसेस्टर की इच्छा पूरी हो गई तो वो वास्तव में काफी चिल कर रहे हैं, लेकिन ठीक है उन्हें आराम करना चाहिए। जब उसने सुना कि एंसेस्टर के साथ कुछ भी गलत नहीं हुआ तब तक ये सब कुछ ठीक था। जिसके बाद जॉन कहता है वैसे लॉन्गी और लैंगटियान कहाँ पर है, ये दोनों लोग क्यों गायब है? तभी जैनी तुरंत ही कहती है लैंगटियान और लॉन्गी दोनों ही पिल रिफाइनमेंट में लगे हुए हैं। साथ ही जैनी बताती है फोर स्टार के पीक लेवल के एम्परर काफी ज्यादा शामिल हो रहे हैं और पर्पल हार्ट फ्लेम की जो पर्पल हार्ट पिल जो है उसकी आपूर्ति जो है या स्टोरेज है वो कम पड़ता जा रहा है, इसीलिए लैंगटियान और लॉन्गी जल्द से जल्द इन्हें रिफाइन करने में लगे हुए हैं, लेकिन ये काम अभी भी कठिन है। तभी जॉन कहता है वो लोग कब बाहर आएंगे। इस टाइम पे जॉन लॉन्गी के बारे में टेंशन में था, जिस पे मुयर तुरंत कहती है बहुत जल्दी ही होना चाहिए, लेकिन ये थोड़ा अजीब है। लिटिल लायर, जिस दिन तुम पीछे हटे थे लॉन्गी अपने आंखों में आंसू लेकर बाहर आया था, उसका चेहरा लाल था और वो काफी उदास और नाराज भी लग रहा था। ऐसा लग रहा था कि जैसे उसके साथ कुछ हुआ हो, उसके साथ जैसे अनजस्टिस हुआ हो, उसके साथ कोई अन्याय हुआ हो। लिटिल लायर, मुझे ये मत कहना कि तुमने लॉन्गी को धमकाया है, क्योंकि अगर वास्तव में ऐसा है तो मैं कभी भी तुम्हें माफ नहीं करूंगी। तभी जोयान अचानक याद करता कि मिस्टर जान ने कैसे गेंद की तरह लॉन्गी को बाहर फेंक दिया था, जिससे जॉन तुरंत ही समझ जाता कि वास्तव में लॉन्गी इसी चीज से परेशान और उदास होगा और उसे इसी चीज का बुरा लगा होगा। लेकिन क्योंकि जॉन अब ओल्ड जान को तो यहाँ पे नहीं कर सकता था, इसलिए जॉन तुरंत ही इन्हें कहता है उस टाइम पे सिचुएशन ही कुछ ऐसी थी और उस सिचुएशन में लॉन्गी की भलाई के लिए ही यह था और मैं बस लॉन्गी को बचाने की ही कोशिश कर रहा था। तभी जियो जान कहता है आप वास्तव में अभी भी अच्छे से नहीं बता रहे ब्रदर जियो यान, आपका क्या मतलब है? लॉन्गी के साथ अन्याय हुआ, वो बेचारा हमेशा ही उदास रहता था, रोता रहता था, न जाने कितने साल हो गए। एक तो बेचारा हमेशा ही रिट्रीट करता रहता था और अब जब बेचारा इतने सालों से अकेले आया तो अकेले बेचारा बेघर हमेशा ही रोता हुआ रहता है और ये सब आपके कारण है।
तभी जॉन कहता है वास्तव में यह सच नहीं है, हालांकि लॉन्गी कुछ चीज़ें जानता है लेकिन वास्तव में उन चीज़ों के बारे में उसे अच्छे से नहीं पता। साथ ही अगर आप ये कहते हैं कि लॉन्गी के साथ गलत हुआ और वो उदास है तो उससे ज़्यादा उदास मैं हूँ, क्या आपको लगता है कि मैं ये चाहता हूँ कि वो ऐसा रहे? तभी तभी मुयर तुरंत कहती लिटिल आयर, तो वास्तव में लॉन्गी के साथ ऐसा बिहेव करने का रीज़न क्या है, क्या आप इसे हमें समझा सकते हैं? जो सुनकर जॉन भी हैरान हो जाता है क्योंकि वो नहीं जानता था कि इस मामले को कैसे समझाया जाए, इसीलिए वो काफ़ी देर तक झिझकता रहता है लेकिन वास्तव में वो एक भी वर्ड नहीं बोल पाता। और इसी के साथ अब ये एपिसोड भी हम यहीं पे एंड करते हैं क्योंकि आप लोग को तो पता ही है कि लॉन्गी क्यों बाहर हुआ था और किस लिए बाहर हुआ था। हाँ जियान यहाँ पे क्या बताएगा वो हम देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड पे। तो बाय बाय तियान फैमिली।